दोस्तों, सबसे पहले हमारे चैनल ladies Specialist को सब्सक्राइब करें और साथ ही लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए बेल आइकन पर प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज आप मेरे साथ राउंड नेक पर बहुत ही खूबसूरत Blouse Design देखने वाले हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। चौदह इंच लिया है मैंने लंबाई में, चेस्ट है मेरे पास नौ यानी थर्टी सिक्स, शोल्डर लिया मैंने साढ़े पाँच इंच और आर्म होल छः इंच। यहाँ गले की चौड़ाई मैंने ली है ढाई इंच, टू पॉइंट फाइव, और इसे लंबाई में मैंने रखा है नौ इंच। तो इस पर हमें सिंपल सा राउंड नेक जो है वो ड्रॉ करना है। तो इससे पहले हम अटैच कर लेते हैं अस्तर के साथ में। तो ये नीचे से मैं फोल्ड कर रही हूँ, आप चाहें तो piping भी लगा सकते हैं। तो ये सिंपली हमारा अटैच हो गया है। अब लगाई है हमने इसमें piping. तो एक इंच की और ये पट्टी है और राउंड नेक है, खींचते हुए हमें लगाना है इसे।
तो ये हमारी piping हो जाएगी। अब देखिए हाफ राउंड शेप में ये मैंने कटिंग कर रखा है। ढाई इंच इसकी चौड़ाई ली है मैंने, सवा दो ढाई के बीच में, और यहाँ पर डेढ़ इंच इसकी लंबाई है। तो इसे हमें बुकरम कटिंग करनी है। तो इसी तरह से ये मैंने बना लिए हैं और प्रेस के साथ में इसको चिपका भी लिया है। अब इसके चारों तरफ हमें लगानी है piping. तो ये जो piping है वो ज़्यादा चौड़ाई में आपको नहीं लेनी है क्योंकि नीचे से फोल्ड हमें करना नहीं है। तो ये इसी तरह से हमें सब पर piping लगा लेनी है। अब उसके बाद में मैंने ये दो कलर में और ये पट्टियाँ ली है डेढ़ इंच चौड़ाई में, और इसे हमें बनानी है हाफ इंच की पट्टियाँ। ध्यान रखिएगा ये जो कपड़ा है वो उरेब ही होना चाहिए। देखिए इस तरह से हमें गले के चारों ओर इन्हें अटैच करना है। तो ये इस तरह से दूसरी तरफ से भी हम अटैच कर लेंगे और जो हमने और पट्टियाँ बनाई है हाफ इंच में वो फिर हमें यहाँ पर नीचे के साइड में अटैच करनी है।
और इसी तरह से दूसरी जो पट्टी बनाई हमने ग्रीन कलर वाली, वो जस्ट इसके पास में एक और लगा लेंगे। ये हो जाएगी हमारी पीछे वाली डाट। तो फ्रेंड्स, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा, पसंद आए तो जो लाइक और शेयर कर दीजिए। और आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कीजिए। Thanks for watching.